आखिर Bigg Boss क्यों सुम्बुल को लेके इतने ज़्यादा पॉजिटिव हो गए हैं, इतने ज़्यादा इनसिक्योर फील कर रहे हैं कि सुम्बुल को हर दिन हर समय कैमरे पे टारगेट किया जा रहा है? क्या वाकई Bigg Boss के Finale वीक से पहले सुम्बुल हो जाएगी घर से बेघर? तो चलिए नज़र डालते हैं कुछ ऐसे ही अननोन फैक्ट्स पे और आपके सामने रखेंगे Bigg Boss का वो चेहरा जो शायद आपको ना पता हो। तो मैं चाहूँगा कि आप इस वीडियो को ज़्यादा सपोर्ट दिखाइए, मैक्सिमम सपोर्ट, चैनल को सब्सक्राइब करके और वीडियो को लाइक करके। तो दोस्तों, Bigg Boss के घर में शुरू हो चुका है एक दूसरे पे आरोप प्रति आरोप लगाना। वैसे मैं आपको एक चीज़ बता दूं, यहाँ पे किसी भी और कंटेस्टेंट को टारगेट नहीं किया जा रहा है। So called Bigg Boss target कर रहे हैं सुम्बुल तौकीर खां को, एक इनोसेंट बच्ची, एक ऐसी लड़की जो कभी भी किसी का बुराई नहीं करती है, कभी भी किसी से जलती नहीं है या फिर कभी भी किसी पे गलत आरोप नहीं लगाती है या फिर दोस्ती को सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी देती है, जिसको फैंस लगातार सपोर्ट कर रहे हैं कि सुम्बुल डिज़र्व करती है फाइनलिस्ट, उनको लेके जाओ। लेकिन भाई Bigg Boss तो Bigg Boss ठहरे, आखिर Bigg Boss ऐसा सुम्बुल के साथ कर क्यों रहे हैं? तो देखो, मैं आपके सामने कुछ पॉइंट्स रखता हूं जिस पॉइंट्स को आप भी यकीन करोगे। तो यहाँ पे पॉइंट्स नंबर 1 है कि सुम्बुल जो सबसे मेन रीज़न है वो है कि सुम्बुल के लिए एक ही सुम्बुल के कुंडली में एक चीज़ जो है सबसे ख़राब है और वो है स्टार का चेहरा लेके आई है सुम्बुल। सुम्बुल जो है वो स्टार प्लस का चेहरा है और मैं आपको ये बता दूं, इतिहास गवाह है। अगर आपको मेरी बातों पर विश्वास नहीं है तो आप गूगल सर्च कर लीजिए, Bigg Boss के इतिहास में आज तक स्टार प्लस का कोई भी चेहरा नहीं जीता है, इवन दो Zee TV या कोई और चैनल की ऐसी लीड एक्ट्रेस जिसकी एक बड़ी फैन फॉलोइंग हो, जो बड़ा नाम लेके Bigg Boss के शो में आई है। तो ये एक बहुत ही सटीक और मेन रीज़न है कि सुम्बुल को टॉप 5 से बाहर किया जा रहा है, क्योंकि इसके पहले बहुत सारे रीज़न हैं। अगर एक बार को ना सुम्बुल टॉप 5 में आ गई ना तो सुम्बुल प्रियंका को देगी कड़क टक्कर। और हाँ, निमृत जिसको बार बार Bigg Boss सपोर्ट कर रहे हैं, बायर्स तो बायर्स होके, लेकिन Bigg Boss जो है वो निमृत को ही जिताना चाहते हैं, वो निमृत का पत्ता साफ हो जाएगा। क्योंकि मैं आपको ये बात बता दूं, आपको ये पता होगा कि सुम्बुल से ज़्यादा वोट थोड़ी आते हैं निमृत को। ब्रो, निमृत को तो सुम्बुल की बात छोड़िए, स्टैन और शालीन से भी कम वोट आ रहे थे। इसके पहले भी निमृत वोटिंग लिस्ट में हमेशा से ही आखिरी पायदान या फिर उससे ऊपर ही रही है। तो निमृत वोटिंग के हिसाब से सुम्बुल को कभी भी चैलेंज नहीं कर पाएगी। और अगर सुम्बुल टॉप 5 में आती है तो सुम्बुल के बहुत ज़्यादा हाई चांसेस हो जाते हैं कि एटलीस्ट वो टॉप 3 तक तो ज़रूर जाएगी। अब Bigg Boss नहीं चाहते हैं कि टॉप 3 में निमृत को हटाया जाए, क्योंकि ऑलरेडी मैं आपको बता दूं Bigg Boss के घर में टॉप 3 कंटेस्टेंट में से 2 तो ऐसे बड़े कंटेस्टेंट हैं जो ऑलमोस्ट जाएंगे Bigg Boss के Finale में, और वो दो हैं priyankachaharchoudhary और shivthakre, जो डिज़र्व भी करते हैं। I mean ये दोनों तो डिज़र्व करते हैं, लेकिन इसमें जो तीसरा नाम Bigg Boss अपनी तरफ से डालना चाहते हैं वो डेफिनेटली आप मेरी बातों को मार्क कर लीजिए, निमृत के अलावा Bigg Boss top 3 में किसी को नहीं रखेंगे और सुम्बुल को रखना यानी निमृत के लिए खतरा था। तो ये तो हो गया वो दूसरा रीज़न जिसके चलते Bigg Boss नहीं चाहते हैं कि सुम्बुल घर में आगे बनी रहे। और वैसे अगर अब मेन रीज़न की बात करें कि आपने कल के एपिसोड में नोट किया होगा कि बिना घड़ी के, बिना टाइमिंग के, बिना ऑडियंस को बताए अपने हिसाब से ही Bigg Boss ने कैलकुलेट कर लिया और पूरे गेम को सबके सामने रख दिया कि सुम्बुल ने सबसे ज़्यादा वक्त लिया है। तो आप समझ सकते हो कि ब्रो यहाँ पे अंकित गुप्ता का आपको इक्वेशन याद करना होगा, अंकित गुप्ता को कैसे घर से निकाला गया था। बस वही चीज़ें मंडली के खिलाफ की जा रही है। Not even I am not saying मंडली, ये सुम्बुल के खिलाफ किया जा रहा है, क्योंकि Bigg Boss का 100% टारगेट है कि सुम्बुल को निकाला जाए। और आपको ये कड़वी सच है, लेकिन आपको इसको यकीन करना होगा कि Bigg Boss बायर्स हैं और इतने ज़्यादा अब तो बायर्स हो गए हैं कि Bigg Boss एक्सपोज हो रहे हैं, लेकिन Bigg Boss को कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। इसके साथ साथ Bigg Boss ने तो दूसरी भी प्लानिंग बी भी तैयार कर लिया है कि इवन दो एक बात मैं कहूँ आपको कि अगर वोटिंग के आधार पर सुम्बुल बाहर नहीं जाती है तो आप इतना ज़्यादा खुश मत हो जाइए, क्योंकि आने वाले दिनों में एक मिडनाइट इविक्शन रखा जाएगा। तो सुम्बुल के लिए Bigg Boss ने बड़े बड़े प्लान तैयार कर लिए हैं कि भाई तुम आओ तो सही, अगर तुम वोटिंग के आधार पे आ गई तो हम मिडनाइट में आपको निकाल देंगे। और आपको ये बता दूं, फिलहाल के लिए सुम्बुल को भर भर के वोट मिल रहे हैं। सुम्बुल नंबर 1 पे चल रही हैं, shivthakre दूसरे नंबर पर हैं और तीसरे पे हैं mcstan। तो इवन दो अगर इस नॉमिनेशन में सुम्बुल सेफ हो गई तो यकीन मानिए मिडनाइट इक्वेशन होगा सुम्बुल का। तो ये थे दोस्तों वो रीज़न जिसके चलते Bigg Boss नहीं चाहते हैं कि सुम्बुल जो है, जो कि डिजर्विंग, मेरे हिसाब से मुझे लगता है कि Sumbul she was a very deserving contestant on top 3 and top 5 finalist. आपको क्या लगता है, क्या आप भी हमारी बातों से इत्तेफाक रखते हैं? क्या आपको भी लगता है कि जी हाँ, ने जो बोला बिल्कुल सही बात है, यही वो रीज़न है जिसके चलते सुम्बुल को Bigg Boss आगे नहीं लेके जाना चाहते हैं? लिखिएगा ज़रूर अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में। और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।